शानी सुनिये डाउनलोड होते हैं सपने वैदेही के स्वर में सावले गालों पर काजल की लंबी गीली लकीरें खिची चली जा रही थी आज बहुत दिनों के बाद तो वह खुल कर रोप आ रही थी दो राहे पर खड़ी जिंदगी से और उम्मीद भी क्या करे चका चौन से भरी एक दुनिया उसे अपनी तरफ बुला रही थी पर वै न जाने क्यों चली आई थी उस दुनिया से ना ना उसका कोई इंतजार करता हुआ नहीं था घर पर कौन होगा उसने खुश से पूछा घर पर मा होगी ना रास्ता देख रही होगी सुमित्रा नहीं आई हे भगवान ये सुमित्रा नाम I hate this name इत्ता पुराना जैसे राजा राम चंदर के जमाने की रही हुँ मैं बड़े लोगों के घर जाडू पोचा करते करते वै लव हेट जैसे शब्द और I love you, I hate you या I love this, I hate this जैसे जुमले सीख गई थी और सीख गई थी अपने नाम से नफरत करना और अपने आप से प्यार करना आकिर कमी क्या थी उसमें अच्छी खासी तो है खोड़ा कॉलोनी में पैदा न होकर हाईवे के पार जो फ्लैट्स की आलिशान दुनिया है वहाँ पैदा हुई होती तो आज वह भी कुछ-कुछ होता है वाली अंजली जैसी होती उत्ती ही सुन्दर उत्ती ही कोमल बड़े लोगों की फ्लैट उसे अपनी तरफ खीचते थे पर वह केवल जाडू पोचे के लिए वहाँ नहीं जाना चाहती थी फिदा होने वाले कम से कम दो-तीन लड़के तो हों हाँ वैसे उसकी खोड़ा कॉलोनी में तीन-चार लड़के हैं जो उसके पीछे पड़े हैं पर उनका क्या उनका क्या स्ट्रेंडर्ड एक तो कुड़ा बीनता है साला थू आँखों से आंसू उसके मुँ में आ गए थे आंसू का खारापन उस लड़के के कूड़े की बद्बू में जैसे मिल गया उसने साला कमीना कहकर थूख दिया गला खकारा अंदर से जो भी बह रहा था उसे सडक पर साला कुट्ता कमीना मुझसे प्यार करेगा आउकाद देखी है कहकर थूख दिया जैसे अभी होटल में जो हुआ उसे भी अपने शरीर के अंदर से निकाल कर फेकना चाह रही हो ये साले मरद एक ही जैसे होते हैं सालों को एक ही चीज चाहिए थूख अग थूख उसने थूखना चालू रखा था और फिर दूसरा लड़का कहीं पर नाई का काम करता है ऐसा लगता है जैसे वह ना तो आदमी में ही है और ना ही औरतों में हरामी खोड़े की इस कालोनी की हर लड़की के बारे में जानता है उसकी दुकान में आते हैं या कौन कब लोधी गाड़ या कालिंदी कुझ गया था जिसे कहीं जगे नहीं मिली तो शाम होते ही नहर के किनारे जाड़ियों में कूड़े के धेर के पास ही कौन किसके साथ कितने समय तक रहा कितना शरीर किसका गुलजार हुआ ये सब उसे पता होता था हरामी क्या मैं वैसी हूँ पूरे खोड़े गाउं में मेरे जैसी न होगी मैडम जी क्या हुआ कोई परिशानी है क्या पुलिस वाले ने आकर पूछा नहीं सर जी न जी आप बहुत देर से या बैटी है न ये इलाका भली औरतों का है नहीं नरात में सर जी बस थोड़ी देर बैठी रहने दीजे अभी घर से कोई आएगा तो चली जाओंगी मर जी है आपकी मैडम जी वैसे होटल है न बहुत चालू है आप समल कर रहेगा बाकी मैं तो इस गाड़ी में हूँ ही क्या सर जी ओ मैंने कहा कि सौ नंबर वाली गाड़ी होटल के सामने ही खड़ी रहती है आप चाहें या आपको कोई प्रॉबलम हो तो जिजकना नहीं थंकू सर जी ओए कोई नहीं लग रहा पहली बार वाली है उससे मिलकर अपने साथी से बोलते हुए उस पुलिस वाले ने कहा उन लोगों की हसी उसे अपने शरीर पर रेंगती सी महसूस हुई ये कमबक्त शरीर ही उससे बड़ी जड़ है परेशानी की उफ ये पहली बार पहली बार शब्द उसे ऐसे ही लगता था जैसे उसके ऊपर कोई उसी एसिड की बारिश कर रहा हो जिससे वह अपना गिसा हुआ बातरूम गिस्ती थी उसे याद है जब उसके शराबी पिता ने उसके साथ शराब के नशे में बत्तमीजी की थी और अपना शरीर उस पर थोपने की कोशिश की थी कैसे दर्द में नहा गई थी उसके बाप ने बेशरमी से हसते हुए कहा था साली नकरे करती है एकदम अपनी माँ पर गई है शरीर है दर्द तो होगा ही पहली बार है न बाद में तो खुद ही मज़े आएंगे पर उसके शरीर को खुद पर से परे ढखेल कर भाग गई थी बस उसके कानों में उसके बाप की पहली बार शब्द गूंज रहे थे अपनी मा से पूछना चाहती थी पहली बार क्या होता है ठिठक जाती बेटी होकर मा से इतना भीशन प्रशन कैसे पूछ सकती है सवाल के बाद मा क्या उतनी ही ममतम अई रह पाएगी पता नहीं कौन सी देवी दुर्गा काली का रूप धारण कर ले जवाब में गाली ठुकाई भी संभव है काम से दिन भर की ठकी मा के लिए आराम भर चारपाई चाहिए कोई दुख दर्द की गाता नहीं कोई अंचाहे सवाल नहीं पड़ी हिम्मत करके तो उसने पिता वाली बात बता दी हैरान रह गई सुमित्रा की मा को अच्रज न हुआ जैसे उन्हें उम्मीद रही हो पिता से मा के चहरे पर सावधानी के लक्षन जरूर उभरे उस दिन से कोशिश करती कि बाप के साथ अकेली बेटियों को घर में छोड़ कर न निकले मा को इतना ठंडा पाकर उसकी हिम्मत बढ़ गई फिर उसने टनों भारी सवाल पूछी दिया मा तुम्हें पहली बार किसने चटा से एक थपड उसके गाल पर लगा करमजली साली अपनी मा से ऐसे पुछती है अरे हम औरतों का क्या होती है इत्ते लोग गुजरते हैं उपर से कभी न कभी तो किसी न किसी का पहली बार होता ही है किसे किसे बताऊं चल भाग यांसे हम जुग्यों की औरतों को इस्तमाल की चीज समझते हैं लोग धंदे वालियों पर पैसा फूँकाते हैं हम तो फ्री में हैं भाग यांसे ओ, काश इतना ही सरल होता भागना, तो वै भाग जाती, भाग जाती सड़क पार की रंगीनियों में, भाग जाती नौइडा जाने वाली हर कैब में, जिसमें वै सुभह सुभह इनी फ्लैटों से तैयार होती लड़कियों को जाते देखती, वै क्या उनसे कम है, अगर उसे उ इतना ही मेकप करके, जी अंटी, नहीं, बस, नहीं, अब नहीं करूंगे, मैं होटल के बाहर ही, जी, जी अंटी, सुधा अंटी का फोन था, ये सुधा अंटी भी न, बहुत जल्दी रहती है, उसे नई लड़कियों का सौधा करने की, डील करवाने की, हाँ यही सुना था उनके बारे में, उसने यह भी सुना था, कि वैं कोटियों में काम दिलाती है, बाप के मरने के बाद, माने भी जब खाट पकड़ ली, तो छोटा भाई बेहनों की, बैती नाक पोचने वाली सुमित्रा पर, घर की जिम्मेदारी आ गई, उधर उसका गूजर, मकान मालिक भ हाई, सामान फेक देगा, तो उसके भाई बेहन तो अभी से आवारा हो जाएंगे, वैसे भी उन्होंने इसी नहर और नाले के किनारे रहकर आवारा होना ही है, पर अभी नहीं, ऐसे ही उसके पीछे पड़े तीसरे लड़के ने, जिससे कभी-कभी वैं बात कर लेती थी, क जो कभी-कभी पहली बार का सुक चाहता था, और वैं उसे सिर्फ पपी जपी दे कर क्रतार्थ करती रहती थी, ने, उसे सुधा अंटी के बारे में बताया था, कि वैं कोठियों में जाडू पूछे का काम दिला सकती हैं, चली जा, कुछ ना कुछ तो करा देगी वैं, सु बोड़ा के अच्छे घरों के मरद अपनी अपनी बीवियों को सुधा अंटी के हवाले छोड़ कर निश्चिन्त हो जाते थे, कि चलो उनकी रात की दारू पकी, अब जब बीवी कमा ही लेगी, तो दिन में अपनी नौइडा में किसी फैक्टरी में मजूरी करो, और रात म बीवी की चिक-चिक से भी दूर, अपनी बीयों और जीयों, पर रात में किस क्या ज़ाड़ू पोचा होता है, सुधा अंटी सबसे पहले अपने यहां आने वाली हर लड़की को सजाती थी, समारती थी, वे भी अपने ब्यूटी पालर में, जिसे उन्होंने घर पर ही खोल रखा था, उसमें वे सबको मेक अप करना सिखाती थी, एक अंग्रेजी सिखाने वाली भी थी, जो ठैंकू, सौरी जैसे शब्द लड़कियों को सिखाती थी, उसने एक दिन पूछी लिया, आंटी, क्या ज़ाड़ू पोचे के लिए भी इत्ती सबकी जरूवत होती है, ज़ाड़ू पोचा ही तो होता है, शरीर का ज़ाड़ू पोचा, और सब हसने लगी थी, दरसल सब एक परत के नीचे होता था, ऐसा नहीं कि किसी को पता नहीं, सबको सब कुछ पता, दिन में ब्यूटी पारलर में सजाओ, और अंग्रेजी सिखाओ, और रात में बाप रे कैसे कैसे लोगों की फोन आते थे सुधा अंटी के पास, और सब की डिमांड अलग-अलग, अधिकतर की डिमांड होती थी, शादी शुदा, घरेलू और ते तो जादा चूचपड न करें, दो घंटे बस उनकी इच्छाओं पर नाचें, और इसके लिए वे सब इतना पैस देने के लिए तयार रहते थे, कि सुधा अंटी के प्लेस्मेंट ब्यूरो में नौकरी करने वालियों की कमी नहीं होने पाती थी, एक बार जो सुधा अंटी के प्लेस्मेंट ब्यूरो का हिस्सा बना, तो वह बस बन ही जाता था, फिर और कहीं नहीं जा पाता था, कुछ के अयाश मरद बीवियों को मारपीट कर भी सुधा अंटी के पास लाते थे साली घर पर पड़ी रोटी तोड़ती है कुछ करा दो चार-पांच्छे मरद छू लेंगे तो अपवित्तर नहीं हो जाएगी वैसे ही कौन सी सीता मैया थी साधी से पहले भी तो सब कुछ करे बैठी है अपने यार के साथ रात होते ही सुधा अंटी का ब्यूरो गुलजार होने लगता था एक गाड़ी आती उसमें नंबर के हिसाब से और कौन किसके पास जा रहा है के हिसाब से लड़कियां बैठती आंटी के तमाम हुकमों में से सबसे बड़ा हुकम यही होता कि नकरे नहीं करना जो कस्टमर बोले वह करना ज्यादा नकरे करने से कस्टमर तुनक जाते हैं और तुनकने का मतलब है कि कस्टमर का हाथ से जाना और कस्टमर के हाथ से जाने का मतलब है तुमारी कमाई नहोना और लगभग सबी ओरते हां में सिरह लाती हां घर में ही रहकर कौन सी रानी बनी बैठती हैं ये कामवालीों की बस्ती भी जहां पर रात होते ही कराहें और आहें पूरे माहौल में चा जाती थी दिन भर काम करने के बाद अपने आवारा पतियों की इच्छा पर शरीर को परोसने के बाद वे सब अपने सुख दुख साजा करने के लिए बैठ जाती थी पर उसकी माँ के साथ ऐसा नहीं होता था उसकी माँ पिट लेती थी, अपना शरीर को चलवा देती थी फ्लेटों में ज़डू पोचा करके जो पैसा आता था उसका बाप वह सब छीन लेता था पर मजाल कि वह कुछ बोल भी थे वह कुछ नहीं बोलती थी बस जो उसका पती यानि उसका बापु बोलता था उसी मेराजी हो जाती थी उसे इन कामवालियों की बस्ती में उटने वाली हर कराह और आह अपनी ही लगती थी और अपने दर्वाजे पर बैठ कर सब के दर्द बांटती कभी-कभी जब सुबह वे काम पर जा रही होती तो कुछ कामवालियां अपनी रात की कहानी सुना रही होती वह बस इतना कहती सुनो, बच्चे हैं कोटरी में जाकर किस्सा सुनाओ इंग्रेजी सराप का और उसे समझ में नë आता था कि उसकी कालोनी में तो इंग्रेजी सराप की दुकान भी नहीं है फिर भी ये इंग्रेजी सराप अब समझ में आ रहा है कभी कभी तो उसे सही भी लगता है कि रात में उसका बाप ही कौन सा उसकी मा को छोड़ देता था देशी दारू की बद्बू जराजी कोडरी में फैल जाती थी और उसकी मा उसके बाप के घर आते ही उसे भाई बेनों के साथ भगा देती थी उसका बाप ही उस पर भद्धी नजर डालता अरे है तो यह मेरी ही आजा आजा उसकी माँ उसे भगा देती और वैं भाग जाती उसका मन होता कि अभी जाकर मंदिर में पगवान से पूछे कि अगर उसे सडक के इस तरफ पैदा नकर दूसरी तरफ पैदा कर दिया होता तो उसका क्या भी गड़ जाता बहुत समय हो गया है इसी मेक अप में यहां होटल के बाहर बैटे हुए कैला माइन बहुत लगा दिया था शायद अभी तक मेक अप की परत हटी नहीं है उसकी नजर सामने वाले पुलिस की गाड़ी पर गए सिपाही ने हाथ हिला कर कहा मैडम जी जैसी भी जरूरत हो बता देना खाली ही है तभी दूसरे वाले की आवाज उसके कान में पड़ी यार शरीफ लग रही है छोड़ना बेचारी लग रहा है फस गई है मैं बेचारी उसने सोचा हाँ शायद उनके लिए मैं लग रही होंगी पर इस होटल तक का सफर तो उसने खुदी तै किया था सुधा आणटी ने उसे सब कुछ बता दिया था पहले उसकी ट्रेनिंग हुई थी कि कैसे उसे कस्टूमर को खुश करना है कैसे बोलना है कैसा मेक अप करना है अब पहले की तरह मेक अप नहीं होता जिससे ऐसी ओरतें पहचान में आ जाती थी आप तो उन्हें घरे लूग शरीफ ओरतें चाहिए होती हैं कभी कभी उसे शरीफ शब्द से सबसे ज़्यादा चिड़ होने लगती है शरीफ कौन होता है पर उसे क्या होता रहे शरीफ कोई भी उसके लिए शराफत केवल इस समय अपने भाई बेनों का पेट भरना और उनके सपनों को पूरा करना है उसके सपने आंसू पोँचते हुए उसने अपने शरीर पर अपने कस्टमर के ओठों का बोज मेहजूस किया फिर उसे अपने सपनों के साथ तौला वा देखो अभी उसके सपने ही भारी थे उसके सपने कलर किये हुए बाल, छोटी छोटी ड्रेस, पार्टियों में जाना, इंग्रेजी वाली सराप पीना सुधा अंटी ने उससे कहा था कि उसके ये सभी सपने पूरे होंगे वह रात में बस दो-तीन घंटे बिता आये और दिन में कुछ भी करे दान सीखे, पढ़ाई करे, मेक अप करे, कुछ भी करे पर रात का काम, लोग क्या कहेंगे सुधा अंटी ने कहा, कौन से लोग, किन लोगों से डर रही हो जब तुमारा बाप जंगली बनकर तुमारी मा को नोचता था, कोई आया बचाने हाँ, सुधा अंटी ने ठीक ही कहा था, एक देन उसके हाथ में उसकी मा की पुरानी फोटो लगी थी, उसने पूछा, मा, ये कौन है अरे नास, पीटी कहां से मिली, काले बकसिया से, तो निकाली क्यों, पर ये है कौन, मैं ही हूँ तुम, पर तुमारे बाल तो बहुत लंबे हैं, और घने भी, हाँ, शैंपू तो खरीदने के लिए पैसे नहीं होते थे, तो काली मिट्टी से साफ करती थी मेरी मा, ओ मा, तो अब, अब क्या, तुम देखती तो हो रोज, और सच, उसकी मा का कोई भी लमहा उससे चिपा न उसके सर के बालों को भी, उसकी मा को गंजा कर दिया था, मा चीक थी, पर उस बस्ती में ये चीक, कोई नई बात तो थी नहीं, फिर एक दिन उसकी सारी चीके बंद हो गई, अब न उसके सर पर बाल बचे, और नहीं उसका चेहरा ही ऐसा बचा था, जिसे वह और खराब कर और एक बरस पहले तो बापू ही चला गया उसने उस दिन चैन की सांस ली थी वेंट फ्लैटों में देखती छोटी छोटी बच्चियां अपने बापों से कैसे लड़ियाती थी वे अपने बाप के कंदे पर सर रख कर सोती रहती हैं और मैडम लोग तो एकदम रानी बन कर बैठी रहती हैं क्या कभी उसके साथ ये सब होगा या वे भी अपनी मां की तरह एक अभिशप्त जीवन जीएगे सुधा अंटी उसे समझाती क्या फरक पड़ जाएगा देखो ये सब भी तुकर रही हैं अपने पती से ज़्यादा कमा रही हैं और देखो कोई भी इने नहीं मारता सुधा अंटी शायद अपने धंदे के कारण उन सब परेशानियों को कैला माइन की परत के नीचे नहीं देख पाती थी पर वे कैसे उन सब सपनों को अंदेखा कर दे सुधा अंटी को क्या पता कि पती के पैसों से लोकल बाजार में जलेबी खाने में जो मज़ा है वे शरीर बेच कर पिज़ा खाने में नहीं उसकी मा की आँखों में उस मिठाई की कितनी खुशी होती थी जो उसका बाप कभी-कभी लेकर आता था और नशे में नहीं होता था तो उसकी मा के बाल भी काड़ता था अपनी मा का चेहरा देख कर वे भी खुश हो जाती थी उसका मन होता था कि वे सुधा अंटी से पूछे कि क्या उन्हें बिलकुल भी यह नहीं दिखता कि मेकप की परत के नीचे इन औरतों की कई कसकें दभी हैं पती के पैसों से ही सिंगार करने की हसरत पती के पैसों से गूल गप्पे खाने की हसरत हैं क्या ज़्यादा मांगती हैं हम कामवालियों की बस्ती की औरते हैं जो मांगती हैं वे भी मिलता नहीं, उसके लिए भी लाद गूसे ही मिलते हैं, हम कामवालियों की बस्ती किवल आहों और काराहों का हिसाब रखती हैं, और जो सपनों का हिसाब रखती हैं, उन्हें बहुत कुछ खोना पड़ता है, और और ओरतें खोने के लिए तैयार भी है सुधा आंटी इस तड़प को समझती है और वे इसी तड़प का हिसाब वसूलती है वे जो मेकप करती है उसी मेकप में उस तड़प को इतना अंदर दफन कर देती है कि आँखों के काजल में माधकता और नशा ही रह जाता है आसु कहां जाते हैं उसे पता नहीं चलता पर सुभे जब आंटी उन्हें पैसा देती है तो उस खुशी में छिपे दर्द को वह महसूस करती है वह भी रोती है जब बगल वाले आंटी सुभे सुधा आंटी से पैसा लेते समय हस पड़ती है क्योंकि जब से उसके बाप ने जबरदस्ती की थी तब से वह जबरदस्ती के दर्द से ही कांपती रहती है पर सुधा आंटी ने बताया था कि ये तो इंग्रेजी सराव वाले होते हैं ना बड़ी नफासत से करते हैं सब कुछ ओ इस कांप में नफासत भी होती है एक दिन उसने अपनी मा को अपने बाप के हातों नंगा होते और बाप को उसे नोचते खसूटते देख लिया था उसके मन में डर बैठ गया था सब कुछ कितना भयानक होता है पर अपने सपने पाने के लिए इस भयानक दौर से तो गुजरना ही होगा एक तरफ उसके मन में डर पैदा होता तो दूसरी तरफ उसके मन में अपने सपने थे वे क्या करें तुधा अंटी ने कितने खुबसूरत तस्वीर उसके सामने खीची है जब मन हो तब काम करो और जब मन ना हो तो ना करो रात में दो तीन घंटे का काम और फिराराम उसे हसी आई थी पहले दिन तो ये साले शरीफ घरों के आदमी दिन के उजाले में हम जैसियों की तरफ देखते भी नहीं पर रात में कोई फरक नहीं पड़ता दिन में कौन जात हमारा पानी न चूलें अरे बुरका वाली नहीं और रात में क्या जात क्या बुरका और क्या गूंगट हे भगवान इश्वर ने शरीर का सुख कैसा सुख बनाया है ये आदमी सुभह उठते ही सब भूल जाते होंगे कि रात में किसके साथ है कोई गंगाजल डालता होगा तो कोई अजान पढ़ने बैठ जाता होगा और इधर हम लोग खुश हो जाते हैं चलो अपना कुछ दिनों का काम तो चलेगा ये सुधा अंटी बीना कितने प्यारे तरीके से समझाती है क्या करे वह अब सुमित्रा ठकने लगी है बैठे बैठे ये बसे स्टेंड पर और ज़्यादा देर नहीं बैठ सकती पुलिस वाले हाला कि अभी भी खड़े हैं पर वह अब जाना चाहती है कहां जाए अगर वापस जाती है तो उसके हाई हील कलरड बालों वाले सपनों का क्या होगा वापस जाएगी तो वही फ्लैट वालियों के घरों में जाड़ों पोचे वाली बन कर रह जाएगी पर वह क्या होगी अगर वापस जाएगी तो ही कौन सी भली जिन्दगी जी लेगी क्या पता जो उसने उस लड़के के साथ किया जले भी खाते खाते वह उसके होने वाले मरत को पता चल जाता तो वह भी उसके जूठन का ही आरोप लगाएगा उसके होने वाले को फिर उसके साथ भी वही होगा जो उसकी मा के साथ हुआ नहीं नहीं वह अपने शैंपू से कोमल बने बालों के साथ कुछ बुरा नहीं होने दे सकती उसे अपने चेहरे से भी बहुत प्यार है उसे अपने शरीर से भी बहुत प्यार है उसे भी डांस भी सीखना है भाई बेनों का पेट भी भरना है और मा की दवाई भी लानी है उसे बहुत कुछ करना है और इस बहुत कुछ करने में कुछ समझोते करने पड़े तो क्या हर्ज है क्या वे इन समझोतों की कीमत चुकाने के लिए तयार है क्या वे उस दर्द से गुजरने के लिए तयार है हाँ क्यों नहीं उसके सपने बहुत बड़े हैं इन फ्लैटों से भी बड़े और अपनी कालोनी से तो बहुत ही बड़े सुधा आंटी का फोन फिर आने लगा है कस्टमर उसे परेशान कर रहा होगा वे क्या करें उसने फिर फोन काट दिया है अब होटल से कोई आ रहा है मैडम आपकी मैडम का फोन आया है आप या तो अंदर चलिए या हम उन्हें बुलाएं ओ ये सुधा आंटी भी ना बस परिशान ही कर देती है सड़क पर जिस तरह स्ट्रीट लाइट खुलने और बंद होने की प्रक्रिया में लपलपा रही है वैसे ही उसके मन में उसके सपने और नहतिकता और शराफत में से बारी बारी से कोई ना कोई आ रहा है फोन बज रहा है होटल वाला संदेशा देकर जा चुका और वै अपने मन में सपनों का पलड़ा भारी देखकर मनी मन समझा रही है इंग्रेजी पीने वाले सरीफ होते हैं वे नोचते नहीं हैं और ये कोठी वाले फ्लैट्स वाले घरों में सबसे ज़्यादा मेड की तरफदारी यही लोग तो करते हैं और अपनी बीवियों से भिड़ जाते हैं कई बार मा किस से सुनाती है तो सुन कर उसे बड़ा मज़ा आता था लेकिन कभी उसके साथ ऐसी नौबत नहीं आई ज़्यादा दिन टिकी भी तो नहीं कहीं कोई दो दिन रखता तो चार दिन सुपर टेक वाली मैडम ने तो देखते ही मना कर दिया था और वो गौड गंगा वाली मैडम देर तक उसे घूरती रही सारी बात तै कर ली और आखिर में मना कर दिया अंतिम घर जहां उसने काम किया था मैडम ने वहीं फोन लगा कर सुमित्रा के बारे में तसल्ली करनी चाहिए फोन पर बात करते हुए मैडम का रंग बदलता रहा और सुमित्रा का दिल डूपता रहा वे समझ गई कि एक काम भी गया हास से फोन कट होने के बाद मैडम का रंग बदल गया था सॉरी मैं तुम्हें नहीं रख पाऊंगी मैंने तुम्हारे सारे किस्से सुन लिये हम नहीं जेल पाएंगे यह सब दो जवान होते बेटूं का घर है ऐसी चमक छलो को रखकर घर बरवाद करना है क्या आंटी कैसी बातें करते हुआ वह में में आई नो आंटी मैं बोलो हमारी कोई रिष्टादारी है क्या मेड हो आंटी फांटी मत कहो इसलिए तुझे काम नहीं मिल रहा वह किसे आ गए थी आपको मेरे काम से कोई शिकायत नहीं होगे एक बार काम करवा कर तो देखो आपको पता नहीं उन्होंने क्या बता दिया है रुआसी हो गई हाथ से सब कुछ फिसलता सा लगा एक और रिजेक्शन जीलना पड़ेगा वे क्या बताएंगी तेरे लक्षन ही तो देख रही हो जब से आई है कान में मोबाइल का वायर लगा ही हुआ है पता नहीं मेरी बाएच सुन रही है या गाने गाना ऑफ कर रखा है आप मेरी बात तो सुनो ना ना तुझे उर्मिला ने बेजा है न जर्ण इसको भेजिओ मेरे पास कुछ बात करनी है, मुझे कामवाली चाहिए, मनुरंजन का साधन नहीं, बता रही थी तेरी पहली मैडम कि तेरे ख्वाव हैं बड़े-बड़े, तुझे डांस भी सीखना है, गाना भी गाना है, मौल भी घूमना है, नाइट सो भी देखना है, दिन भर मुबाइल पर लगे रहना है, काम क्या करेगे, उन्होंने ऐसा कहा आपसे, कितना जूट बोलती है मैडम, सुमित्रा की आँखे फैल गए, चल, वो जूट बोलती है, पर तेरी वेश भूशा तो नहीं जूट बोल रही न, दिख तो रही है न, जैसा उन्होंने कहा, ये तू जो हीरोईन बनी फिरती है, बालों का पफ बना कर, ये छोटे छोटे कपड़े, किसी ने टोका नहीं तुझे, कोई रखेगा, ऐसी हीरोईन को, काम वाली चाहिए, नचनिया गवनिया नहीं, समझी, इस थूल का है मैडम, हाथ नचा नचा कर, उसे औकात पर ला रही थी, खोद दिन बर चे पर चाहिए, हर समय उसका ओडर बचाए, सुमित्रा को तेज गुच्सा आया, काम तो नहीं देगी, ठीक से सुना कर, निकल जाएगी, किसी का उधार नहीं रखना, काम ही तो मांगने आई थी, भीक नहीं, काम न दें, पर इस तरह अपमान क्यों कर रही हैं, मैडम, आप मेरे बारे में गलत बातें बताई, जाती हूँ अभी, तम तमाती हुई, उठ खड़ी हुई, मैडम मुस्कुराई, सुना है, तु जाडू लगाते समय ठुमकती रहती है, और रोटी बेलते समय गाने गाती है, पूरा घर डिस्टर्ब हो गया उनका, लोग पुकारते रहत हैं, और तु सुनती कहा है, उनकी अपनी धुन में रहती है, फिर ये दिन रात फोन के घंटी बचती रहती है, क्या गलत कहा उन्होंने, तुझे सोसाइटी में तो काम मिलने से रहा, हम मिलने न देंगे, कहीं और काम ढूंडो, जाओ, पहले खुद को काम वाली जैसी बना फिर काम खोजो, सुमित्रा बिना कुछ कहे निकल गई, मैडम पीछे से बखबकाती जा रही थी, जरा तेवर तो देखो, रहेगी जुगी में, और सपने देखेगी बड़े-बड़े, हाँ, गलत तो नहीं कह रही थी, वे, सपने तो देख रही थी, जिसकी कीमत उसे चु क्या जलजला आ जाएगा, अपने में ही तो मस रहती हूँ, मोबाइल पर काने सुनना, इतना क्यों अखर जाता है इन मैडमों को, बड़बडाती हुई, जब सुधा अंटी के पास पहुंची, तो वे इस बात साहन वूती के मूड में दिखी, आंटी, क्या ही अच्छा होता कि मुझे नाचने गाने का ही काम मिल जाता, कहीं वो स्टेज पर भीड में नाचते हैं लड़के लड़किया, आप जानते हो किसी को, हमें उसी ग्रूप में काम दिलवा दोना, प्लीज, कम से कम इजजत की दो रोटी तो खा सकूंगी, मेरा नाचना गाना तो किसी को बुरा न लगेगा, जानते हो अंटी, किसी को, बताओ ना, सुधा ने इस विचित्र निगाहों से घूरा, तू क्या क्या करेगी जीवन में, कुछ भी क्लियर है तेरा, वहां भी पढ़े लेके लोग चाहिए, कलाकार होते हैं, कलाकार, थोड़ी देर वह चुप रही, सुमित्रा ने उम्मीद भरी निगाहें उन पर टिका दी, सुन, पता नहीं, वो तुझे लेगा या नहीं, रोहिस सर हैं, सुसाइटियू में बच्चों को वेस्टर डान सिखाने जाते हैं, मैं उनसे बात करके देखूंगी, ये मेरी आकरी कोशिश ह उसके बाद तुझे वही रास्ता पकड़ना पड़ेगा, समझ ले, आसान नहीं जिंदगी बच्चु, कूद भांद बंद कर और कोई एक काम धंदा पकड़ ले, तुशादी कर ले किसी बुढ़े से, साला जल्दी मरेगा और तेरा जीवन समर जाएगा, खोज ले कोई ब हाई भतीजों के लिए उसे पटाने की कोशिश की थी, एक लड़के से तो दो-चार मुलाकातें भी हुए, तीसरी मुलाकात में मुमोज खाते खिलाते, वह अपनी आउकात पर आ गया, ये छोटे-छोटे कपड़े नहीं पहनने दूंगा, साधी के बाद, ज्यादा लटक-जटक नापसंद हमें, साड़ी पहनने पढ़ेंगे तुझे, मैम बनके ना रह पाएगी, सोच लियो, हम पैसा कमाएंगे, तू घर समाली ओ, ज्यादा से ज्यादा, एक हाद कोठी में काम पकड़ लेना, बस, एक लड़के ने तो नया मुबाइल भी करेगी, असी के दशक के सारे पिटे हुए रोमांटिक गाने उसमें डलवा दिये, कि वैक हाले वक्त में उसे याद करें और सुनती रहे, इन लड़कों की बातें सुनकर उसका मुझ कड़वा हो गया, शादी की सारी रोमानियत गायब हो गई, और खुद को सारी में लिप पैरों में पानी के काटे का निशान, वक्त की बेरहम ताल पर नाश्ती हुई सुमित्रा और उसकी धूल धूसरित कामना है, ना ना नहीं होने दोगी ऐसा, खुद कमाएगी, चाहे जैसे भी वो अपना रस्ता खुद बनाएगी, अपने सपने खुद ही पूरे करेगी वो वो बार-बार बोलता है न सुधा अंटी का चमचा, वो छूरी अपने सपने डाउनलोड कर ले, देखकर ही खुश रही हो, वे दिखा देगी सबको, उन लड़कों को, इन मैडमों को, सुधा अंटी को भी, कभी-कभी सही मनजिल पर पहुँचने के लिए गलत रास्ते पर चलना पड़ता है, वे चलेगी, वे बस स्टॉप से खड़ी हुई, मनीमन फैसला कर लिया, चाहे कदम किधर जाएं, वे खुद कहा जा रही है, उसके सपने उधर ले जा रहे हैं, सपनों का कसूर है, उसने कदम होटल की तरफ बढ़ा दिये, रुक कहा जा रही है, उधर म तुम इत्रा आंटी ने बेजा है, कौन उसे ओरिजनल नाम से पुकार रहा है, यहाँ पर वे पल्टी, दांत निपूरता हुआ, सुधा आंटी का चमचा तेजी से चला आ रहा था, साथ में कोई छोटे कद का छरररा लड़का जैसा, पीट पर पफ बैग लादे, स्माट दीख रहा था, चेहरे पर गंबीरता का आवरन चड़ा है, क्या है, यहाँ तु क्या करने आया है, इत्ती दूर, क्या बात हो गई, सुमित्रा ने त्योरियां चड़ा ली, इनसे मिल, रोहिसर हैं, दांस सिखाते हैं, और इनका अपना गुरुप भी है, सुधा अंटी के पास आये थे, इन्हें अपने गुरुप के लिए डांसर चाहिए, तेरी जैसी पागल लड़कियां, जाएगी तो बात कर ले, आखरी चांस है, नहीं तो जिधर मरना हो, मरुद्र, सुमित्रा को कुछ सुनाई देना बंद हो गया, वे हवा से भी हलकी होकर उड़ रही थी हवा में कुछ मंत्र सा छिटक रहा था, हम आपको अभी मंत्री पैसा नहीं देंगे, पर हर शोके तीन हजार रुपए देंगे, आप चाहें तो हमारे स्कूल में इस्टे कर सकती हैं, पूरी सरे समर्पित होकर डांस में लगना होगा, कपड़े में नकरे नहीं, हर साइस के एक्सपोजर वाले भी पहनने पड़ेंगे, इज़त पूरी मिलेगी, बहुत नाम है हमारे ग्रुप का, हम कोरस में नाचते हैं, बड़े-बड़े मॉल्स और स्टार के साथ हमारा ग्रुप परफॉर्म करता है, बस जी हम इतना ही शुरू में आफर कर सकते हैं, आप देख सुमित्रा को लगा हवा से हल्की देख होती जा रही है, जो कभी-कभी पतंग भी बन जाती है, एक डोर उसे सपनों की तरफ लिये जा रही थी, एक सपना डाउनलोड हो रहा था यदि आपको ये कहानी अच्छी लगी हो, तो क्रप्या चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें, धन्यवाद